पल्स पोलियो अभियान को लेकर स्वास्थ्य खंड धगेड़ा और रोटरी क्लब की ओर से संयुक्त रूप से कैंट स्कूल स्थित पोलियो बूथ में कार्यक्रम का आयोजन किया गया। बता दें कि कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि के रूप में CMO doctor Ajay पाठक पहुंचे, जहां उन्होंने बच्चों को पोलियो की दवा पिलाकर जिला स्तरीय अभियान का शुभारंभ किया। इस दौरान डॉक्टर अजय पाठक ने कहा कि पल्स पोलियो अभियान के तहत जिला सिरमौर के 5 वर्ष की आयु तक के बच्चों को पोलियो पिलाई जा रही है।
लगभग हमारे सिरमौर ज़िला में 66,000 के करीब बच्चे हैं जिनको आज दवाई पिलाई जाएगी और इसके लिए हमने लगभग 538 बूथ स्थापित किए हैं, जिनमें 4 मेंबर्स हैं बूथ में, 3 मेंबर्स बैठ के दवाई पिलाएंगे, बच्चों के हाथ पे निशान लगाएंगे और एक मेंबर जो है वो गांव में जाके लोगों को मोबिलाइज़ करेगा, बच्चों को साथ लेके आएगा। मौसम थोड़ा ख़राब है लेकिन फिर भी तेज़ गति से कार्यक्रम ये चल रहा है और पूरे ज़िला में ही ठीक तरीके से कार्यक्रम चल रहा है। और इसमें साथ कुछ सोशल ऑर्गेनाइजेशंस भी हमारे साथ आई हैं, जैसे यहाँ भी रोटरी इंटरनेशनल के लोग हमारे साथ, यहाँ रोटरी क्लब के लोग हमारे साथ आए हैं। इनकी टीम्स घर घर जाकर भी लोगों को मोबिलाइज़ कर रही हैं और ये हमारे जो कर्मचारी हैं जो सारा दिन यहाँ बैठेंगे, सारा दिन काम करेंगे, उन्हें फूड के पैकेट्स भी उपलब्ध करवा रहे हैं। तो बूथ के अलावा भी हम ट्रांजिशन टीम्स भी, हमारी 11 ट्रांजिशन टीम्स हैं जो चल रही हैं। नाहन में भी बस स्टैंड पे उनमें से एक टीम हमारी चल रही है और 5 हमारे मोबाइल टीम्स हैं जो हमारी कार्य कर रही हैं, जो कि दूर दराज के क्षेत्र हैं जहाँ पे बूथ नहीं है या जहाँ पे ग्रुप एक लोगों का है, उन तक पहुँच रही हैं और उन्हें पहुँच के दवाई पिला रही हैं। हमारा प्रयास रहेगा कि आज कोई भी बच्चा ना छूटे, लेकिन अगर आज कोई बच्चा छूटता है तो कल और परसों 2 दिन हमारी टीम्स 1056 टीम्स, 1076 टीम्स हैं जो हमारी घर घर जाएंगी और घर घर जाकर बच्चों को देखेंगी, उनको चेक करेंगी कि दवाई पी है या नहीं पी है, उनकी उंगली पर निशान देख के अगर नहीं पी है तो उन्हें दवाई पिलाएंगी।
गौरतलब है कि आज से पोलियो अभियान का आगाज हो चुका है। वहीं छुटे हुए बच्चों को घर घर जाकर पोलियो की खुराक पिलाई जाएगी। पंजाब केसरी टीवी के लिए नाहन से विनीता शर्मा की रिपोर्ट।